हेलो गाइज विल्कम बैक टो मैं चैनल स्मार्ट जोई तो गाइज से सीजियल नियू नोटिफिकेशन कब तक आएगी यह बहुत सा यह लोग कोशन है कि क्या एनरे सेटी के थ्रू होगा और स्लेवस क्या रहेगा क्या एक्जाम पैटर्ण में हमें कुछ चेंज यह देखने सेट somkal की नोटिफिकेशन जो आने वाली है वह एंसती थुरू आएगा यह नियूटिफिकेशन सबसे पहली बात जो जो नर्सषीटी है मार्च 2022 से लगहोगा ठ». यानि उसमें जितने भी नोटिफिकेशन आएगे वह 2020 के होंगै ना कि 2021 या 2021 के हैभीunda के है एक साल का यहां पर डिले रहता है अब देखो अभी 20 वाली प्रोसेस कंप्लेट कर जा रहे 21 का इंडरी यहां पर आ चुका है ठीक है तो ऐसे अगर हम देखे तो 2021 की जो नोटिफिकेशन है वो SSC की थुरू ही आएगा SSC के जो यहां पर पैटर्न है सेलेक्शन पॉर्से से उसी के थुरू होगा ठीक है फिर बाद में जो आपका यहां पर NRSCT के थूरह आने वाला है वो 32 वाले notification होने वाले ठीक, वो 32nd की क्या होगी 23nd приходi notification होगी और जो 21 वाले notification होगी वो यहाँ पर same pattern पर रहाएगा तो जो candidate इसका preparation अभी से करना चाहते हैm वो same pattern पर CGL की जो new notification य Corner उसकी यहाँ पर preparation कर सकते हैं इस वीडियो में हम आपको एज लिमेट एक्जाम पैटर्न और सेलेक्शन पॉर्सिस से बताने वाले है वीडियो को पूरा देखना तो एनरे सीटी के थुरू जो भी यहाँ पर नोटिफिकेशन आएगा क्या होगा 22 वाला आएगा और सीजील की अभी 22 वाली नोटिफिकेश होगी ठीक है तो यह चीज के लिए रखना अब हम बात करते हैं इसके एज लिमेट सेलेक्शन पर्सिस और एक्जाम पैटर्न यहाँ पर क्या रहता है उसके बारे में इसके एज लिमिट और क्वालिफिकेशन की बात करें तो जो इसका एज लिमिट है वह 18 से लेकर 32 साल य यहाँ पर 30 साल का है ठीक है फिर आगे हम बात करें असिस्टेंस सेक्शन ओफिशर का जो है उसके लिए भी 18 से 30 साल है तो अलग-अलग यहाँ पर पोस्ट के लिए अलग-अलग एज लिमिट है जैसे सब इंस्पेक्टर के लिए यहाँ पर अफ्टू 30 यहाँ पर रखा ग तो बाकी आप OBC में हो तो 3-year, SST में हो तो 5-year आपको यहाँ पर मिलता है बाकी जो हैंडिकैप में आते हैं एक सर्विसमें में आते हैं उनकी यहाँ पर Age Relaxation मेंशन है कि कितने-कितने सार उनको यहाँ पर Age Relaxation मिल सकता है ठीक है तो वो लिष्ट आप देख सकते हो जिस भी से ब्लॉंग करते हैं उसको आप यहाँ पर देख लेना अब बात करें यहाँ पर qualification की तो कुछ ऐसे पोस्ट है जिसके लिए कुछ यहाँ पर qualification required है बाकी सभी पोस्ट के लिए जितने भी other पोस्ट है ठीक है यहाँ पर यह कुछ ऐसे पोस्ट है जिसके लिए important कुछ specific आपक qualification required है तो जैसे कि आपका investigator की जो पोस्ट ग्रेड वी की उसके लिए आपकी जो यहाँ पर qualification required आप देख सकते हो बैचलेस्ट डिग्री आपका होना चाहिए minimum 60% आपके marks होने चाहिए mathematical से class 10 में ठीक है तभी आप यहाँ पर इस form को भर सकते हो इस post के लिए ठीक है इस post के audit officer के लिए आपकी यहाँ पर ग्या जाहिए bachlas dele होनी चाहिए किसी भी subject में आपका बैचलेस्ट डिग्री होना चाहिए तो आप यहाँ पर form को भड़ सकते हो next आप देख सकते हो compiler की जो पोश्ट है उसके लिए यहाँ पर बैचलेस्ट डिग्री होना चाहिए and शात ही साति रखा गया है जो आपका compiler है उसके लिए बाकि हम बात करें असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के लिए तो यहाँ पर भी कुछ ही क्वालिफिकेशन जो क्वालिफिकेशन यहां पर होना है ठीक है उसके बाद आप यहां पर क्या चाहिए qualification के लिए आपकी जो computer प्रोफेंसी टेस्ट है वो भी होना चाहिए ठीक है candidate also qualify in the computer प्रोफेंसी टेस्ट है यह आपके लिए यहाँ पर होना जरूरी है यह इसके साथ है mission करा गया बाकी जो all other post है उसके लिए आप रेकोनाईज इनिवर्सिटी से आपने अगर graduation कर रखा है तो बिल्कुल आप यहाँ पर eligible बाकी यहाँ पर हम देखे तो आप यहाँ पर यह देख लो जो आपका selection process वह चार stage में होता है tier 1, tier 2, tier 3 और tier 4 होता है तो जो यह नहीं कि हर एक post के लिए tier 3 हो जाए ठीक है tier 4 हो जाए यह जरोई नहीं है अगर आप full complete syllabus देखना चाहते हो तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हूं वहाँ पर मैंने already इसकी complete details ले बना रखी है topic wise ठीक है तो उसको भी आप जाकर देख लेना अब tier 1 में यहाँ पर क्या होता है यह आप देख लो क्योंकि tier 1 सबका यहाँ पर common होता है तो यह सारे पोस्ट के लिए tier 1 कंड़क्ट कराया जाता है तो आप यहाँ पर देख लो क्या होता है common इसमें जो subject होते हैं वह यही सारे रहते हैं चार सब्जेक्ट, reasoning, general awareness, quant और linguistic हैं यहाँ पर total 100 question हैंगे 200 marks के और 60 minute आपको यहाँ पर time दिया तो बिल्कुल आपके SSC के pattern पर ही आना है क्योंकि 222 से आपका लाग हो रहा है तो 22 वाले जितनी विकेंसी होगा वो NRSVT के थुरू यहाँ पर release कर जाएगा तो ऐसी और amazing information के लिए channel को subscribe करें वीडियो को like share जरूर से करें तो मिलते हैं अपने ले वीडियो में तब तक doubt है या कोई concept में आपको problem है boards या कोई भी exam हो 24 इंटो 7 आप अपने doubts को clear कर सकते हैं तीन easy steps से सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले आपको फिलो एप को download करना है फिलो एप आप वीडियो के description box में देए लिंक से भी download कर सकते हो और play stores भी जाके download कर सकते हो उसके बाद आपको यहाँ पर अपने number से sign in कर लेना है फिर आपका जो question है उसका photo लेना है और photo लेने के बाद आपको उस पर upload कर देए आप उहाँ पर upload को लेगे question का photo 60 seconds के अंदर इंडिया के best educator के साथ आपको connect किया जाएगा और आपके question को live यहाँ पर solve किया जाएगा गाइज आज ही download करें फिलो आप वीडियो की discussion box में